उत्तर प्रदेश के हाथरस में बीती शाम एक बड़ा सड़क हादसा हुआ। हादसे में पंद्रह लोगों की जान जाने की खबर है और कई गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आशंका है कि मरने वालों की संख्या अभी और बढ़ सकती है। शुक्रवार की शाम एक मैक्स लोडर और एक एसी बस के बीच जोरदार टक्कर हो गई। हादसा इतना जबरदस्त था कि टक्कर के बाद लोगों के शव सड़क पर बिखरे नजर आए। जिसने भी ये मंजर देखा वो दहल गया। हादसे के बाद वहां चीख पुकार मच गई। बताया जा रहा है कि मैक्स में लगभग 30 लोग सवार थे और सभी मुकुंद खेड़ा तेरहवीं भोज खाकर खंदोली के पास गांव सेवला वापस लौट रहे थे। ये दर्दनाक हादसा आगरा अलीगढ़ बाईपास पर मीतई गांव के पास हुआ। मरने वालों में बच्चे और महिला पुरुष शामिल हैं। मृतकों के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मृतकों में अधिकतर आगरा जिले के थाना खंदोली क्षेत्र सेमरा के रहने वाले हैं। वहीं मुख्यमंत्री yogi adityanath ने हाथरस की सड़क दुर्घटना में मृत व्यक्तियों के आश्रितों को दो दो लाख रुपए और गंभीर रूप से घायल व्यक्तियों को पचास पचास हजार रुपए की आर्थिक सहायता देने का निर्देश दिया। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से भी मृतकों के परिजनों को दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास हजार रुपए देने की घोषणा की है। अभी तक की मिली जानकारी के मुताबिक ये लोग सासनी के मुकुंद खेड़ा में तेरहवीं का भोज खाकर खंदोली के पास गांव सेवला वापस लौट रहे थे, लेकिन रास्ते में ही हादसे का शिकार हो गए। बता दें कि जान गंवाने वाले लोगों में चार बच्चे, चार महिलाएं और सात पुरुष हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इस हादसे में कई लोग घायल हुए हैं। एसपी निपुण अग्रवाल ने बताया कि हादसे के शिकार सभी लोग सासनी से खंदोली जा रहे थे। ड्राइवर की गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं। घायलों में से चार की हालत गंभीर है, जिन्हें हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है। घायलों को इलाज के लिए विभिन्न अस्पतालों में भर्ती किया गया है। इनमें से चार की हालत गंभीर होने पर अलीगढ़ रेफर कर दिया गया है। बात हाईवे पर हो रहे हादसों की करें तो यूपी की राजधानी लखनऊ को दिल्ली से जोड़ने वाले आगरा एक्सप्रेस वे जितना लोगों को सुगम यात्रा का एहसास दिलाता है, उतना ही सड़क हादसों के बाद लोगों को रुलाता भी है। लखनऊ का आगरा एक्सप्रेस वे ही नहीं, देश के किसी भी राज्य में मौजूद एक्सप्रेस वे लोगों को एक ज़िले या राज्यों से दूसरे ज़िले और राज्यों तक पहुंचाने में एक अहम भूमिका निभाने के साथ ही लापरवाही से गाड़ी चलाने वालों को काल के गाल में पहुंचाता है। हालांकि इसमें भी सबसे ऊपर उत्तर प्रदेश ही है। देश भर के एक्सप्रेस वे में हुए हादसों में कुल सत्रह सौ अस्सी लोगों की जान गई है, जबकि सबसे ज़्यादा यूपी में तेरह सौ दस लोगों की जान गई है, जो कुल मौतों का तिहत्तर फीसदी है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए आजतक भारत के साथ।